Hello friends, very good afternoon. कैसे हैं आप सब? होप आप सब अच्छे होंगे। जैसा कि आप लोगों को पता है, हमारी मार्केटिंग मैनेजमेंट की सीरीज चल रही है ठाकुर पब्लिकेशन की, जिसमें हमारा टॉपिक था कोर मार्केटिंग कॉन्सेप्ट। ठीक है, कोर मार्केटिंग कॉन्सेप्ट के हमने कुछ पॉइंट्स देख लिए थे। आज हमारा नेक्स्ट पॉइंट है कोर मार्केटिंग कॉन्सेप्ट का cost satisfaction and quality. Video start करने से पहले मैं आपको एक छोटी सी इन्फॉर्मेशन देना चाहूंगी कि अगर आपको इस सब्जेक्ट या किसी भी सब्जेक्ट के HANDWRITTEN NOTES परचेस करने हो तो आप मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं। तो आइए आज हम अपना आज का हम अपना नेक्स्ट टॉपिक स्टार्ट करेंगे, cost satisfaction and quality. Cost satisfaction and quality क्या होता है और ये मार्केटिंग कॉन्सेप्ट में क्यों ज़रूरी होता है। In general cost is the amount paid to buy और ऑब्टेन गुड्स और सर्विसेज। इन जनरल क्या होता है, कॉस्ट आप उसी चीज़ को बोलते हो ना जो पैसे आप पे करते हो दुकानदार को या किसी को भी आप देते हो कोई सामान खरीदने के लिए, ठीक है, तो उसी को हम लोग बोलते हैं कॉस्ट, जो अमाउंट आपने पे किया हो किसी भी गुड्स एंड सर्विसेज को खरीदने के लिए, ठीक है। In marketing cost is the estimated price of the product which is paid to satisfy one needs at the lowest possible cost of ownership, ठीक है। और मार्केटिंग में क्या बोलते हैं आप, अगर मार्केटिंग में आप इसको कॉस्ट को थोड़ा सा डिफाइन करोगे तो इसका थोड़ा सा चेंज है। मार्केटिंग में आप इसको कैसे डिफाइन करोगे, इसमें क्या होता है, ये एक एस्टिमेटेड प्राइस होता है, ठीक है, ये एक मतलब एक अनुमानित प्राइस होता है किसी भी प्रोडक्ट का जो कि पे किया जाता है, ठीक है, क्योंकि पहले आप पे करते हो, जो कि पे किया जाता है सेटिस्फाई अपने नीड्स को सेटिस्फाई करने के लिए सबसे कम दाम में, ठीक है, ऑफ ओनरशिप और यूजफुलनेस, ठीक है, अपने लिए या कोई ज़रूरत पूरी करने के लिए, ठीक है। देखो इन जनरल आप कॉस्ट क्या बोलते हो, किसी भी सामान को आप खरीद के लाते हो तो जो पैसे पे करते हो उसको कॉस्ट बोलते हो। मार्केटिंग कॉन्सेप्ट में ये वो अमाउंट होता है, वो एक एस्टिमेटेड वैल्यू होता है कि भाई हम दस रुपए दे रहे हैं अपनी ज़रूरत पूरी करने के लिए, अपनी नीड्स को, मेरी जो ज़रूरत है उसको सेटिस्फाई करने के लिए कम से कम दाम में, ठीक है, सेटिस्फाई जो हमारी नीड है वो सेटिस्फाई हो जाती है, लेकिन वो सबसे ज़्यादा दाम हाईएस्ट वैल्यू पे भी सेटिस्फाई होती है। कम से कम दाम में कंज्यूमर्स के नीड को सेटिस्फाई करने को ही हम मार्केटिंग बोलते हैं। और मार्केटिंग स्ट्रेटजी में, मार्केटिंग कॉन्सेप्ट में ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है cost. You have to fulfil और सेटिस्फाई वंस नीड और consumer need at the lowest point, ठीक है, at the lowest possible cost.
सेटिस्फैक्शन, अब हमें कॉस्ट समझ में आ गया, ठीक है। कम से कम दाम में कस्टमर्स के ज़्यादा से ज़्यादा नीड्स को सेटिस्फाई करने को हम कॉस्ट बोलते हैं, वो प्राइस बोलते हैं, ठीक है। अब सेटिस्फैक्शन क्या होता है? Satisfaction is an attitude towards a particular product और सर्विस आफ्टर इट कंजप्शन, ठीक है। मैंने क्या किया, ये पेन यूज किया, ठीक है। अब मैंने ये पेन यूज किया, अब मैं इसको लिख रही हूँ, ठीक है। अब मैं इसे लिख रही हूँ, ये पेन मेरे दो पैराग्राफ लिखने के बीच में चार बार ये रुक चुकी है। तो अब मैंने तो इस पेन को यूज़ कर लिया, भाई मैं इसको तीन सौ रुपये में खरीद के लाई थी इस पेन को। अब मैं इसको यूज़ कर रही हूँ, लेकिन ये दो लाइन लिखने के बीच में क्या हुआ, तीन बार रुक चुका है, चार बार रुक चुका है। तो अब मेरा एटीट्यूड क्या होगा भाई, मैं बोलूँगी आज के बाद मैं ये पेन खरीदूंगी ही नहीं, ये मेरा एटीट्यूड हुआ इस पेन के लिए ना। तो किसी भी प्रोडक्ट को यूज करने के बाद आपका जो वो होता है फीडबैक, ठीक है, आपका एटीट्यूड क्या है कि यार पेन बहुत अच्छी चल रही है, मैं इसको अब तो यही पेन में यूज करूंगी, ये मेरा पॉजिटिव एटीट्यूड हुआ। अब ये तीन बार रुक गई, मेरा एटीट्यूड क्या हुआ, अब तो मैं ये पेन खरीदूंगी ही नहीं, तीन सौ रुपये मेरे बेकार हो गए, ये मेरा निगेटिव एटीट्यूड हुआ। तो किसी भी प्रोडक्ट को यूज करने के बाद जो आपका एटीट्यूड होता है उस टूवर्ड्स प्रोडक्ट के लिए, उसी को हम लोग बोलते हैं सेटिस्फैक्शन, ठीक है। A consumer feel satisfy when his her needs meets their expectation, ठीक है। देखो मैंने यही समझाया, कंज्यूमर सेटिस्फाई कब होगा, जब ये दस रुपए की पेन वो खरीद के लाया था और वो उसका एक्सपेक्टेशन था कि मैं चार पेज तो इससे लिख लूंगा, ये दस रुपए की पेन मेरी चार पन्ने तक चलेगी, और ये चार पन्ने तक चली भी, तो कंज्यूमर क्या होगा, सेटिस्फाई होगा, एकदम बढ़िया सेटिस्फाई होगा भाई, कि वो क्या हुआ, प्रोडक्ट उसके एक्सपेक्टेशन पे खरा उतरा, जो उसने सोचा था वो हुआ। Customer satisfaction is the central focus of all marketers. अब मार्केटर्स क्या करते हैं, यही काम करते हैं, क्योंकि आपको मार्केट में लॉन्ग टर्म सर्वाइव करना है, ठीक है। तो मार्केटिंग वाले का काम ही यही होता है कि वो क्या करते हैं, मार्केट में ऐसे प्रोडक्ट्स देते हैं जो कस्टमर्स को सेटिस्फैक्शन प्रोवाइड कर सके, ठीक है, ज़्यादा से ज़्यादा सेटिस्फाई कर सके वो अपने ज़्यादा से ज़्यादा कस्टमर को। It is very essential for it is very essential for the organization to carefully look after customers need and wants so as to remain competitive in the market, ठीक है। ये क्या होता है, बहुत इंपॉर्टेंट होता है कि आप कस्टमर्स को क्या करो, केयरफुली देखो, जानो, समझो, उनकी ज़रूरतें समझो, ताकि आप मार्केट में बने रहो, ठीक है। वरना कॉम्पिटिटर आएगा, आपको दो मिनट में ख़त्म करके चला जाएगा। Mostly marketers adopt customer focused and market oriented approach to reach their goal, ठीक है।
मोस्टली क्या करते हैं मार्केटर्स, क्या करते हैं, customer focused and market oriented approach. वो लोग हमेशा कंज्यूमर को फोकस करके काम करते हैं, ठीक है। वो ऐसा काम करते हैं जिसमें क्या हो कि कंज्यूमर को ज़्यादा से ज़्यादा बेनिफिट हो और मार्केट को देखते हुए वो चलते हैं, ठीक है। एंड देयर गोल, ठीक है, वो अब मार्केट के गोल को देखते हैं कि मार्केट का अल्टीमेट गोल क्या है और कंज्यूमर्स का नीड एंड वांट क्या है। And customer satisfaction is the most important part. It also helps to predict the future buying intention of the consumer, ठीक है। वो क्या करता है, अगर आप कस्टमर्स को अच्छे से समझ रहे हो ना, तो इसका मतलब क्या है, आप सब कुछ अच्छे से कर रहे हो, आप मतलब बहुत अच्छा जा रहे हो। आप अगर आप अपने कंज्यूमर्स को समझ रहे हो तो आपको इस, ये इस चीज़ में भी हेल्प करेगा कि आप फ्यूचर में कंज्यूमर क्या खरीद सकता है, ठीक है, ये उसको प्रिडिक्ट करने में भी बहुत हेल्प करता है। For example, when a customer feel satisfy after consuming a particular product, ठीक है, कस्टमर क्या है, फील सेटिस्फाइड फील करता है कोई सामान खरीदने के बाद, हाँ उसे अच्छा लगता है, मतलब वो सेटिस्फाइड है। दस रुपए का पेन खरीद के लाया, भैया ये बढ़िया है पेन, वो सेटिस्फाइड है। Then he she shares his experience with others, also known as positive word of mouth, ठीक है। अगर मैं ये दस रुपए का पेन खरीद के लाई हूँ, ये बढ़िया चला, ठीक है, चार पन्ना चलना था, मैं सोच के लाई थी ये पांच पन्ना चला, तो मैं क्या करूँगी, अपनी फ्रेंड को भी बोलूँगी भाई कि तुम ये वाला पेन यूज़ करो ना, ये एग्जाम में बहुत अच्छी चलती है और इससे लिखाता भी अच्छा है और ये एक पेज ज़्यादा चल रही है, मैं इससे बहुत सेटिस्फाइड हूँ। तो इसको हम लोग बोलते हैं वर्ड ऑफ माउथ पब्लिसिटी, वरना मुँह से एक दूसरे के मुंह से मुंह से क्या होता है, पब्लिसिटी बढ़ती जाती है, ठीक है। और इसको पॉजिटिव वर्ड ऑफ माउथ बोलते हैं, मतलब अच्छी बातें हम इस प्रोडक्ट के बारे में लोगों से बोल रहे हैं। Whereas unsatisfied customers who want to switch over to another product will also share his her experience, which is known as negative word of mouth, ठीक है। लेकिन हम इस पेन से खुशी नहीं है भाई, मैं अपनी दोस्त से बोलूँगी देखो तुम एग्जाम के लिए पेन लेने जा रही हो, ये वाली पेन तो बिल्कुल मत लेना, दूसरी पेन लेके आना, ठीक है, ये तो बिल्कुल नहीं चलती है, चार बार रुक जाती है एक पैराग्राफ लिखने में। तो इसको हम लोग बोलते हैं निगेटिव वर्ड ऑफ माउथ, ठीक है, कि मैं प्रोडक्ट के बारे में बता तो रही हूँ दूसरे को, लेकिन गलत चीज़ें बता रही हूँ, ठीक है। मतलब गलत चीज़ें क्या, इसकी मैं क्या कर रही हूँ, पब्लिसिटी नहीं कर रही हूँ, मैं इसको यूज़ करने से मना कर रही हूँ। तो ये होता है negative word of mouth publicity. The widely used approach by researchers for determining the factor causing the consumer satisfaction is disconfirmation pattern. Disconfirmation is the difference between pre-purchase expectation and पोस्ट परचेज परसेप्शन, ठीक है। देखो कस्टमर सेटिस्फैक्शन को कैसे डिटरमाइन किया जाता है, उनको डिसकन्फर्मेशन पैटर्न एक होता है। वो पैटर्न क्या होता है कि खरीदने से पहले लोगों की एक्सपेक्टेशन क्या थी और खरीदने के बाद उसकी परसेप्शन क्या है, तो उन दोनों के बीच का जो डिफरेंस होता है ना, वही हमें कंज्यूमर का सेटिस्फेक्शन बताता है। मैंने जैसे बताया ना, मैंने, मुझे लगा था ये चार पन्ना चलेगी, लेकिन ये पांच पन्ना चली, मैं खुश हूँ ना, मैं, मैं एक्सपेक्टेशन से भी ज़्यादा अच्छी निकली है। और मुझे पता था कि ये चार पन्ना चलेगी, लेकिन ये दो लाइन में ही चार बार रुक चुकी है भाई, तो वो क्या है, मेरे एक्सपेक्टेशन पे सही नहीं उतरी, तो मेरा परसेप्शन एकदम गलत है खरीदने के बाद इसका। According to Peters and Olson, ठीक है, आप क्या करना एग्जाम में ना डेफिनेशन और जो आपका एक <coughs> तो आप किसी एक की डेफिनेशन जरूर याद कर लेना, वो आपको लिखने में बहुत हेल्प करेगा। Sorry, pre purchase expectation are believed about anticipated performance of the product, ठीक है। प्री परचेज एक्सपेक्टेशन क्या होता है कि आपको किसी चीज पे बिलीव होता है कि आप ये प्रोडक्ट खरीदोगे तो ये ऐसा परफॉर्म करेगा। Post purchase perception are the consumer thoughts about how well the product perform, ठीक है। पोस्ट परचेज क्या होता है, आप खरीदने के बाद ये प्रोडक्ट क्या किया। In other words, post purchase perception are compared with the pre purchase expectation and this comparison process determine disconfirmation, ठीक है। खरीदने के पहले जो आपकी एक्सपेक्टेशन थी और खरीदने के बाद जो आपका परसेप्शन है, उन दोनों के बीच का डिफरेंस ही क्या होता है, कंज्यूमर सेटिस्फैक्शन होता है, या इसको कोई डिसकन्फर्मेशन पैटर्न भी बोलते हैं हम लोग, ठीक है। Quality is the distinctive attribute, attribute of a product और service which is perceived by the consumer, ठीक है। अब हमने कॉस्ट की बात कर ली, कितना पे किया मैंने इसके लिए और कितना इसका सेटिस्फेक्शन आया, ठीक है। अब है क्वालिटी। क्वालिटी एक ऐसा दूसरा एट्रीब्यूट है जो कि क्या होता है, प्रोडक्ट में कंज्यूमर देखता है और परसीव करता है भाई इसकी क्वालिटी कैसी होगी। It is largely based on the level of satisfaction received by the customer. और ये डायरेक्टली इनडायरेक्टली किस पे बेस्ड होता है, कितना ज़्यादा वो सेटिस्फाइड है, वो सेटिस्फाइड है तो ऑफकोर्स सी बात है क्वालिटी अच्छी है तभी सेटिस्फाइड है। With the changing trend, many organization have introduced the concept of total quality management, ठीक है। जो ये दिन पे दिन ट्रेंड बदलते जा रहे हैं, उस ट्रेंड के साथ बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन ने क्या किया है, बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन ने टोटल क्वालिटी मैनेजमेंट जैसा कॉन्सेप्ट क्या किया है, इंट्रोड्यूस किया है। This help the organization to constantly improve their quality and keep satisfying their customer. Total quality management मतलब क्वालिटी पे फोकस करना, ठीक है। ये आपको हेल्प करता है कि आप कॉन्स्टेंटली अपने प्रोडक्ट की क्वालिटी को अच्छा करते चलो और अपने कंज्यूमर्स को सेटिस्फाई करते चलो।
तो हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक था कॉस्ट सेटिस्फैक्शन एंड क्वालिटी, वो यहीं पे ख़त्म होता है। मार्केटिंग कॉन्सेप्ट के जो कोर होते हैं कुछ, उसमें से एक ये भी था जो कि यहीं कंप्लीट होता है। I hope आपको वीडियो अच्छे लगा हो। Thank you so much for watching my video and please do like, subscribe and share my channel. आपको इस सब्जेक्ट या किसी भी सब्जेक्ट के HANDWRITTEN NOTES परचेज करने हो तो आप मेरा डिस्क्रिप्शन बॉक्स चेक कर सकते हैं एंड मुझसे कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। Thank you very much and do like, subscribe and share.